हाँ जी कैसे हैं आप सभी उमीद करता हूँ अच्छे ही होंगे स्वागत है आपका चाय और कोड के अंदर चाय साथ में चलती रहेगी एक बड़ी इंट्रस्टिंग बात दिमाग में आई थी कि अकसर यूट्यूब पे और बहुत सारे लोग इस तरह के टुटोरियल्स बनाते हैं कि Amazon का क्लोन बना दिया, Zomato का क्लोन बना दिया या फिर किसी और का Twitter का क्लोन बना दिया और अकसर, हाँ जी, अकसर उसके अंदर क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ UI क्लोन हाँ जी, जैसी दिखती है न वैसे, हमार पास एक login पेज होगा हमार पास एक product का listing पेज होगा, देखो बन गया Amazon का क्लोन और फिर कहते हैं, सर, Amazon क्लोन तो बहुत होगा अभी हर कोई बना रहा है अरे नहीं, अक्चली मैं अगर Amazon क्लोन अभी भी बनाने बैठोगे तो सबसे the best project है लेकिन अकसर उन projects में हमने क्या करा है, सिर्फ UI clones बनाए है Tailwind के बारे में बताना चाह रहे हैं, या कोई और library framework जो आपने use करी उसके बारे में आप showcase करना चाह रहे हैं अगर react सीखने हैं, तो react के जैसे projects होने चाहिए, ना कि ऐसे projects जो की UI पे जादा focus करें तो हाँ जी, UI के अंदर हम भी जादा focus नहीं करेंगे, इस project के अंदर भी नहीं करेंगे हाँ जी project है, इस video में भी एक project है, और पुरा video project बनाने में ही जाएगा लेकिन हमारा इतना सा भी time waste नहीं होगा CSS की classes लिखने में तो अच्छा, अब इस video के अंदर बनाने के हवाले हैं, हाँ जी, बड़ा अच्छा question है ये तो, अच्छा सबसे पहले, हम जब भी आगे जाते हैं, तो obviously बात है, target लेते हैं, पिछला दा target आपने बहुत ही अच्छे से और फटाक से complete कर दिया था इस video का target है, मात्र 500 comments, that's it, मात्र 500 है, मुझे पता है, आप एक ही दिन में complete कर दोगे, और please फटाफट से video को share कीजेगा ये video ना, अपने आप में एक crash course है, react router का, उसके बारे में detail में चर्चा करेंगे, पहले ये तो देख ले, बनाने क्या वाले हैं तो ये हमारा webpage है, और ये हमारी application है, जो हम बनाने वाले हैं, अब obvious ही बाते आप कहेंगे, तो बड़ी सुंदर देख रही है, अरे सुंदरता पर आपको ध्यान ही नहीं देना है, functionality पर ध्यान देना है, image ही तो है, और यहाँ पर एक text ही तो है, आप जो चाहे चेंज कर सकते तो जब हम CSS से टेलेविंट की बात करेंगे, तब मैं आपको बताऊंगा कि ये जो हमने बनाया है ना, ये actually मैं सिर्फ 5 ही मिनट का खेल है, पांच मिनट का थो नहीं बट थोड़ा सा जादा है, बट हाँ बहुत आसान है, इसके अंदर इतना कुछ है नहीं actually मैं करने को, उ उसके बाद contact page पे जाएंगे, तो भी same है, हमारा contact slash contact आजाता है URL के अंदर, लेकिन हमारा top navigation bar और bottom का जो footer है, वो exactly same रहेगा, तो सिर्फ जो inner element है, वो change होते जा रहे हैं, जैसा की real world website में होता है, उसके लावा एक हमार पास github का link भी है, इस github के link के अंदर काफी interesting चीज हैं, इसके अंदर सबसे पहले तो आपके जो github के followers आ रहे हैं, ये अक्चुली github API से आ रहे हैं, ये जो image आ रही है, वो भी github API से आ रही है, अब obviously बात है, ये image center पे नहीं है, वो assignment है, अब इसको beautification का assignment के अंदर हम देखेंगे, अच्छा इसके अलावा एक और component है, ज हमारे पास यहाँ पे 123 आ गया, अब 123 ज़रूरी नहीं है, हम यहाँ पे parameters capture करना सीखेंगे, कि किस तरह से कोई भी URL के अंदर parameter है, जैसे हितेश हो गया, 123 हो गया, तो वो पूरा का पूरा हम capture करके यहाँ पे display करवा सकते हैं, एक बार अगर यह capture करना सीख गये, तो उसके ब party library, तो पहली बार हम एक third party library के तरफ जा रहे हैं, जहाँ पे हम चीजों को, दूसरी parties को install करना सीखेंगे, और वहाँ से हम पूरा का पूरा काम सीखेंगे, बड़ा interesting होता है, बहुत मज़ा आता है इसके अंदर, लेकिन क्योंकि आपका मैं थोड़ा सा time बचाना चाहता हू तो उसके लिए मैंने क्या कर रहा है, अच्छा, कई लोग पिछले वीडियो में पूछ भी रहते हैं, मैंने क्या करा है, वापिस से github के अंदर, आप जाएंगे, सबको पता ही है, कहाँ पे जाना है, github.com slash iteshaudari, चाय और react का आपको यहाँ पे मिल जाएगा, सीधे जैस स्टार्स भी बढ़ा हो यहाँ पे, और इसके अंदर आपको मैंने नोट्स यहाँ पे दे दिये, react router नोट्स, पिछले वाला जो वीडियो था, currency नोट्स यहाँ पे है, तो react के नोट्स यहाँ पे है, react router के, अब यह नोट्स कुछ नहीं है, header component है यहाँ पे, आपको basic HTML और CSS म अगरा सिखाऊंगा, वहाँ बात करेंगे उसकी, अभी बात करके तो time waste होगा ना, तो इसी तरह से मैंने footer component भी आपको दे दिया है, और भी जितने component से वो मैंने आपको बने बनाए दे दिये, हम यहाँ पे functionality सीखेंगे, functionality पे जादा बात करेंगे, तो about us component, contact us, जितने भी ह चाता तो इसकी जगे Amazon clone भी लगा सकता था, routing Amazon clone से सिखा देता, जादा वीडियो popular हो जाता, जादा viral हो जाता, लेकिन मुझे पता है, आप लोग ऐसे ही कर देंगे इस वीडियो को viral, तो चलिए, अब स्टार्ट करते हैं कि कैसे यह project को बनाएंगे, उससे पहले हम आजाते ह है मेरे English Channel पर react router version 6, जो version 6 है, in fact, मेरा पहला या दूसरा ही video था, जब react ही आया था, पूरा documentation पढ़के मैंने ही roll out किया था, वीडियो सबसे पहले, अभी 6.4 version के अंदर और और changes आ गए, हाँ जी, तो पुराना अगर आतने मेरा video देखा हो, तो यह changes है, यह changes कैसे क्या काम करत आना है, तो सबसे पहले हम बनाते हैं अपना project, तो npm create wheat latest और project हम बना लेंगे, तो चलते हैं back, अपने vs code के पास, कहा है हमारा vs code, यह रहा, यह मैंने already push कर दिया है सारा, तो उसमें आपको tension लेने की जरूत नहीं है, अभी हम सीधा गा सीधा एक नई file को create करेंगे, नया project create क project है, देखें, देखते देखते हम कहां पर आ गए, 7th project के अंदर, सोचा भी था कि इतनी बड़ी series हम बना लेंगे और start करेंगे, करते करते होई जाता है, तो यह लिजए, अब हमने यहां पर project बना लिया है, और हमारा 7th project है, तो 07, और इसका नाम देंगे react router, सब lower case में दे देते हैं, react router, package का नाम भी ठीक है, react के अंदर, code JavaScript के अंदर, चलते हैं हमारे project के अंदर, 07 के अंदर, और यहां पर इसको install करते हैं, तो basic, ओके, थोड़ा सा 1 मिनट लग रहा इसको भी आज, npm install, चलिए, तब तक हम आते हैं अपने वापिस से अपने browser के अंदर, और यह दोनों एक साथ install और configure भी हो जाएगा, तो चलते हैं वापिस, एक ही मिनट लगेगा, जादा कोई time वाली बात है नहीं, internet slow तो नहीं है मेरा, नहीं है तो नहीं, चलिए देखते हैं, कितना time इसको लगेगा, या तब तक documentation पढ़ ले हम, नहीं जादा time नहीं लगेगा, ठीक file के अंदर हमें ये config अपना content change करना है, wheat के साथ से, तो ये लिजे wheat के साथ से, ये सब तो आपको बड़ा boring लगता होगा, पर ठीक है, एक time था जब आप इस boring को भी करेते हैं, और ये सार ये कैसे होगा, कैसे करेंगे, अब इतना confidence आ गया है, कि ये सब भी कर सकते हैं, और हम पर आके हम tailwind config को भी save कर लीजे, और simply npm run dev करना है, बस अपतो, npm run dev, और उमीद है, कि ये project open हो जाएगा, ठीक है, ऐसा ही expect कर रहे थे हम, थोड़ा सा और changes कर लेते हैं, app.jsx के अंदर जाके, और जो भी return हो रहा है, उनको एक बार minimize कर लेते हैं, और इन सब को हम हटाते हैं यहां से, इसमें काफी हम चर्चा करेंगे भी, h1 करना है हमें, और इसको बोल देते हैं, react router, अब obviously बात है, class name add करेंगे, कुछ classes देखते हैं, तो bg- gray suggestion दीजे, please green कर लेते हैं इस बार, green 600 और padding कर लेते हैं, 4 key और text कर देते हैं, text तो black ही ठीक है, ठीक है जी, देखते हैं कै इसा, मतलब अपना tailwind easily चल रहा है, पुरा काम चल रहा है tailwind का, ठीक है जी, अब हमारे पास क्या होंगे, पहले actually में first step यह है कि जितने भी components है, वो components हम बनाने पड़ेंगे, उसके बाद हम functionality के बारे में बात करेंगे, functionality के बारे में obviously बात है, काफी detail में चर्चा की जाएगी किस तरह से होगा, लेकिन पहले हम क्या करते हैं, अपने जितने भी components हमें चाहिएंगे, उसको बना लते हैं, अब component के structure आप कैसे organize करते हैं, यह आपके उपर है, मैं अपनी best practices आपको बता देता हूँ, क्या क्या हम use करते हैं, industry के अंदर mostly, तो पहले तो components, इसके अंदर मैं तो थोड़ा सा और अलग बताता हूँ, पिछले वीडियो में आपको याद हो, तो मैंने एक index file बना के बताया था, कि सारे component आप एक साथ export कर सकते हो तरीके से, वो भी चलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो भी तरीका एकदम ठीक है, अब इस component के अंदर क्या है, कि मै इक एक करके सारे-के-सारे folders, files, यह सब बनाता जाता हूँ, ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपना header बना लेते हैं, header यानि navigation bar, एक folder मैंने यहापे create करा, जिसका नाम रखा मैंने header, अच्छा, अब interesting बात क्या है, कि एक तो header हो गया, ऐसा ही एक footer भी होगा, पहले header के अंदर आ देते हैं, और बात करते हैं उसके बारे में, तो header के अंदर new file बनाते हैं, header.jsx, क्योंकि यही return करेगा, ठीक है, अब इसके अंदर हम कुछ भी लिखें, उससे पहले rfce करके एक header हमने generate कर लिया, बस that's it, अब हम आते हैं actually में कि कि किस तरह से हम react router को install कर सकते ह देखें, installation का किसी को कोई सपना नहीं आता है कि कैसे install किया जाता है, हर कोई documentation में आता है, और उसके बाद ही देखता है कि किस तरह से example है, किस तरह से migrate करना है, install कैसे करना है, वो सब यहीं से देख रहे हैं, तो tutorials हैं, बहुत सारे tutorials वगरा भी यह देते हैं, तो यह रहा, npm install react-router-dom, उसके अलावा यह local-forage वगरा यह हम comment लेंगे, तो basic जो package है, वो react-router-dom है, तो यह install करना है, बस इतनी सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ठीक है जी, तो हमने कहा npm install और react-router-dom, बस a की package है, a की dependency है, इसके अलावा कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ठीक ह ने आपको कोई problem नहीं दिये, अब आपको क्या करना है next step, आपको जाना है यहाँ पे, गेट-up पे, और जैसा कि मैंने बताया, react-router-notes आपके पास सारे हैं, तो यह हमारे पास header के notes है, अब आप चाहें, तो यहाँ से copy कर लीजे, आप चाहें, तो आपके पास पूरी repository है, डाउनलोड करके आप कर लीजे, एक ही बात है, जहां से भी करेंगे, कोई problem वाली बात नहीं है, यहाँ पे अलग-अलग line में export हो रखा है, हमने एक ही साथ कर दिया, export default header, अब इसमें कोई चिंता जिनक बात होनी नीच चाहिए, कि कैसे काम हो रहा है, अब इसके अदर by default है हमने कुछ logos, classes वगरा सब add कर रखे हैं, लेकिन यह किस तरह से दिखेगा, क्या काम होगा, इनके बारे में हम बात करेंगे, अब actually में यहाँ पे कुछ आपको नई चीजे दिखेगी, especially दो नई चीजे, एक तो आपको दिखेगा यह link, और एक आपको दिखेगा यह nav link, अच हम चलते हैं, सबसे पहले उन चीजों को import करने के लिए, तो import हम करेंगे, यहाँ पे react router DOM से, ठीक है, अच्छा में मेरे suggestions off कर देता हूँ, क्योंकि मेरे suggestions copilot से आते हैं, हाँ जी मैंने buy कर रखा है, काफी आसान रहता है code करना, इसके बारे में पहले चर्चा करेंगे, फिर इ feature functionality मिलती है, link तो हम use करते हैं, in place of a tag, क्योंकि a tag जब भी आप use करते हैं, तो actually में आपका page पूरा refresh होता है, और react के अंदर हमारा refresh वाला concept ही नहीं है, सीधा DOM जाता है यहाँ से, और नया values inject हो जाती है, notes की, तो इसलिए हम a tag यूज नहीं करते हैं, link tag यूज करते हैं, समझे यह interview के अंदर पूछा जाता है, कि a tag यूज करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, पूरा page reload होता है, पूरा painting अगर दुबारा से बन रहा है page का, तो फिर किस काम का react, हाँ जी, तो comment section में फटा-फट लिग दो, कि a tag क्यों नहीं use करते हैं, क्योंकि page refresh होता है, इसलिए link जो कि link का काम भी करता है, href अगरा इसके, मतलब href तो नहीं होता exactly, बट उसके tags मिलते हैं अपने को, attributes और उनके तरह हम काम ले लेता है, अच्छा, अगर यह सारा काम हो रहा था, तो nav link लेने की क्या जरूरता है, हाँ जी, nav link इसलिए लेने की जरूरता है, क्योंकि nav link आप को कुछ additional चीजे provide करता है, अब क्या additional चीजे हैं, पहले तो उसके बारे में, देखिए link के अंदर आपन, जो href लिखते हैं, उसके जगे हम लिखते हैं 2, हाँ जी, इसी तरह से, देखिए पहले में इसका structure आपको समझा देता हूँ, यह यहाँ पर हमारे पास total navigation bar है, इस navigation bar के अंदर तीन portion हो रखे हैं, यह हमारा पूरा navigation bar है, first portion जो है वो हमारा logo वाला है, second जो portion है वो rightmost है, तो यह जो rightmost आप login और यह देख रहे हैं, यह हमने यहाँ पर order 2 लगा दिया है, क्योंकि CSS है basic, तो यहाँ से आपके दो link है, तो यह जो link है, जो कि काम नहीं करते है, login और सिर्फ home, अब हमने तो देखा था about भी है, contact भी है, github भी है, हांची, क्योंकि हमें थोड़ा सा काम करना पड़ेगा यहाँ पे, अच्छा, अब यह जो nav link मैंने लिया है, यह nav link के अंदर आप गौर से देखेंगे, तो इस बार थोड़ा से different है structure, कि जातर था हम classes directly लिख द नहीं हो, तो हम nav link के अंदर कई बार ऐसी classes change करते हैं, क्योंकि मैं चाता हूँ, इस project के अंदर देखे, home highlighted है, तो home को कैसे पता कि अभी user home पे है, slash home पे, या फिर about पे जा रहा है, तो slash about पे कैसे जाए, उसे साब से color highlighting कैसे करूँ, तो उसके लिए one of the best तरीका है, कि आप ऐस is active, हाँ जी, यह आपको जैसे is pending है, वो भी मिलता है, आपको is active directly मिलता है, अभी is active आपको मिल गया है, तो इस active को use किया जा सकता है, और हम थोड़ी सी classes just manipulate कर रहे हैं, क्योंकि हो क्या रहा है, actually मैं text का color ही तो change हो रहा है, gray से सीधा red हो रहा है, तो हम यहाँ पे क्या कर सकते है, अपना variable inject कर सकते हैं, तो हम क्या करते हैं सीधा, actually मैं यहाँ पे आते हैं, duration के बाद, border के बाद आप कहीं पे भी install कीजे, अभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो हमने dollar और यह अपना variable inject कर दिया, ठीक है जी, और एक space भी दे दिया, ठीक है, अब यह dollar यह inject कर दिया, आप क्या करना है, पूछना है आपको is active, तो automatically यह nav link आपको बता देगा, कि क्या आप जिस page पे हैं, वो active page है क्या, मतलब आप slash about पे होगा है, यह URL से matching करता है आपकी, URL के अंदर is active अगर है, तो आप active हो उस page के अंदर, तो अगर true है, तो कुछ कर देंगे, और अगर false है, तो कुछ और कर देंगे, तो यह हमारा true का statement हो गया, और यह हमारा false का statement हो गया, अगर false होगा, तो हम क्या करेंगे, कुछ नहीं, जादा text को gray कर देंगे, और यहाँ पे जो हमने gray use का रखा है, वो 700 use का रखा है, और अगर active है, तो क्या करेंगे, text को orange कर देंगे, यही तो हो जो important बात थी, main बात थी, वो हमें आ गई है समझ में, ठीक है जी, तो ये हो गया हमारा एक nav link, आगे भी हम इसी तरह से nav link बनाएंगे, लेकिन अभी सिर्फ हम home रखेंगे, क्योंकि थोड़ा सा और सीखेंगे हम यहां पे, किस तरह से चीजों को रखा जाता है, किस तरह से ची यह दो ही page हम यहां पे रख रहे हैं अभी, इन दोनों पर ही आपको practice करना है, कि यह भी सेम इसी तरह से orange हो जाएंगे, ठीक है चलिए, अब अपना footer component हम बनाते हैं यहां पे, तो यह header तो बन गया है, हमारे पास source के अंदर, components के अंदर header हो गया है, अब हम footer पे आते हैं, तो footer के अंदर हम वही नई file बनाएंगे अपनी, footer.jsx और rfce, यह लिजए footer आगया अपने पास, लेकिन footer यहां से तो नहीं आएगा, footer जाएगा actually में हमारे notes से, तो यह footer component है, तो as it is footer component पूरा उठाईए, हाँ जी, और आपको कुछ भी नहीं करना है, as it is आपके प चाना ना, सिर्फ बैटके हैं, CSS classes लिखते रहेंगा, हाँ, मेरी तो series हो जाएगे, लोग appreciate करेंगे, 100 videos में बनाईए, पता है, हेते sir ने वो series, पता है, उसमें 18 गंटे का content है, 200 गंटे का content, करोगे क्या उस गंटे का content का, काम तो कुछ आएगा नहीं, ठीक है, तो यह हो गया हमारा footer पूरा component, आपको पता है, dumb component है, कुछ काम नहीं करता है, अब मारे पास header हो गया, footer हो गया, अब हमें actually make home component भी बनाना है, ठीक है जी, home component भी बना देते हैं, home में भी as such कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि बढ़ा ही basic सा home है हमारा, अगर आप देखेंगे component है, तो इसी के अंदर हम देख लेते हैं किसी तरह से, notes में है क्या, जी notes में है home component, तो copy कर लेते हैं यहां से, तो ये लिजे बड़ा ही basic सा, अब आप देखेंगे बड़ा ही छोटा home component है, इस पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं, तो ये header हो गया, footer हो गया, अब हम नई folder बन हमारा home, और इसके अंदर भी एक file बना लेते हैं, home.jsx, अब देखें, यहां से आप एक-एक करके export कर रहे हैं, आपको एक-एक करके import करना है, यह आपको सारा ही एक साथ index file बना के करना है, यह totally आपके उपर है, यह हमने as it is किया, और export हमारा हो गया, अब देखिए home के अंदर आप notice करेंगे कि सिर्फ inner हमारा content है, हम यहाँ पे download now button है, lorem ipsum है, जो सब है, buttons वगरा सब यहाँ पे है, download now, हमने ना तो इस home के अंदर, कहीं पे भी यह header की बात करिए, ना ही कहीं हमने footer की बात करिए, जो हमारा पास home पे है, बस हम उस home पे ही चीजों को रख रहे हैं, अब तीनों चीजों को assemble कैसे करना है, देखिए, assemble करने के काफी तरीके हैं यहाँ पे, अगर आप चाहें, तो इस app.js के अंदर भी तीनों को assemble कर सकते हैं, कि ठीक है हमार पास यह है, हम यहाँ पे तीन component render करवा देते हैं, तो उससे भी हमारा काम तो हो जाएगा, तो यह लीजे, सबसे पहले मैंने लिया header, और header, और हाँ जी, header यहाँ से आगया हमारे पास में, और यह हमने header render कर दिया, इसी तरह से हमारे पास footer भी आ जाएगा, तो यह लीजे footer आगया हमारे पास, यह लीजे, यह footer आपने render कर दिया और आपके पास home भी है आपने home भी render कर दिया यह लिजे home component भी आगया auto import वो करीदेता है नहीं करें तो आप कर ले लेगा और अगर आपको और अच्छी practice करने है कुछ तो आप index file से भी export कर सकते हैं ठीक है उसमें कोई दिकत नहीं है अब काम तो हमारा इत्ते में हो गया है अब एक बार इसको हम open करके देखते हैं कि हमारे पास कितना काम हुआ है तो एक बार इसको refresh करते हैं देखते हैं हमारे पास क्या-kया issues आ रहे हैं कि यहाँ पर values आ गई, header, home और यह सारे component आ गए देखते हैं क्या error है हमारे पास inspect और console में काफी errors है हमारे पास, ठीक है restructure the property, use context, ठीक है use location, ठीक है actually मैं हमने router का कर दिया है हमार जो navigation bar है उसके अंदर हमने header के अंदर actually मैं router का use कर लिया है इसलिए वहाँ पर उसका issue आ रहा है उसके rendering में, बट इसका भी हमारे पास है कि अगर हम header render ना करें, तो क्या होगा इसको भी देखते हम header यहाँ पर हम render नहीं करते हैं तो actually मैं render हो जाता है, बट क्योंकि हमने react router dom भी install कर दिया और उसको कई जगे हमने use भी कर लिया है, इसलिए actually मैं issue आ रहा है बट actually मैं यहाँ पर जो app.jsx है वहाँ पर इस तरह से काम नहीं होगा हमें थोड़ा सा यहाँ पर चीजों को change करना पड़ेगा in fact इस पूरे वीडियो के लिए आपको app.jsx की जरूत ही नहीं है आप direct ही सारा का सारा काम कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं, चलिए वो भी बताते हैं आपको तो app के अंदर हमें return actually मैं कुछ करना ही नहीं है क्योंकि हम app को return ही नहीं करेंगे यहाँ पर, ठीक है हम चलते हैं in fact आप app को delete भी कर सकते हैं कर भी देंगे हम हम जाते हैं अपने main.jsx के अंदर और यहाँ पर देखे, app आप render कर रहे हैं अब actually मैं आपको यहाँ पर app render ही नहीं करनी है क्योंकि हमने react router insert कर दिया है तो हमें actually में react router की तरफ जाना पड़ेगा अच्छा क्या है, यह strict mode रखी as it is, हम एक ही चीज़ import करेंगे उसके basis पर और चीज़े भी करेंगे वो है हमारे पास route provider यह provider का concept हम आगे भी और लेंगे बट यह क्या है, actually में एक ही component है जो हमें चीए, react provider, self closing component है लेकिन यह component क्या है एक prop लेता है, जब तक यह prop नहीं लेगा तब तक यह काम नहीं करता और हम देख सकते है, auto import के अंदर react, कहां से आया है, react router dom से इसको एक ही चीज़ चाहिए, वो है अपना route router, और जिसके अंदर आप क्या दे दो router ही दे दो, लेकिन बात यह है कि यह router है कहां पर, router तो हमने बनाया नहीं है, हाँ जी तो हमें सीखना पड़ेगा कि router कैसे बनाते है, अब यह router ना मैं आपको दो तरीके से बना के दिखाऊंगा थोड़ा सा complex है, जादा नहीं है, और एक थोड़ा सा easy है, तो हम क्या करते हैं, एक router बनाते हैं, और यह router कहां से बनेगा, इसके लिए भी एक method आपको import करना पड़ता है, create browser router, कहां से आया method, of course ही बात है, react router से आया, यह है क्या, एक method है, जिसके अंदर array है, अच्छा है, यह दो तरीके से बनता है यहां पर, अभी मैं दूसरा तरीका भी यह path क्या है हमार पास, यह path है, हमार पास एक slash, ठीक है जी, हमार पास एक slash आगया basic, अच्छा अब हम क्या करेंगे, एक छोटा सा और इंतिजाम हम पहले कर लेते हैं, मुझे पहले ही कर लेना चीए था, वो बड़ा interesting एक चीज है, क्योंकि हम क्या करेंगे, मैं चाहता हूं कि मेरा header और footer हमेशा same रहे, और उसके अंदर के component change होते रहे, यही मैं चाहता हूं, तो मैं क्या करता हूं कि अपने home के अंदर अलग component टाल दूँगा, इसी तरह से contact us बनाऊंगा तो अलग कर दूँगा, तो इसी तरह से मैं काम करूँगा, अब देखिए, एक तरीका तो यह हमारा classic वाला है, कि हमेशा क्या करो आप सब के अंदर आके काम करो कि हम header हर component में call कराएंगे, home में भी, about us में भी, contact us में भी, ठीक है हो जाता है काम, लेकिन इतना optimize तरीका नहीं है, तो इसके लिए मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ, क्या करिए, source पर right click करिए new file बनाईए, इस new file का नाम लोग अकसर root भी देते हैं मैं यहाँ पर layout दे देता हूँ आपका जो मन करे दीजे, layout.jsx अब इस layout का काम ना, जादा कुछ है नहीं हम react एक functional component आपने layout नाम से बना लिया आपका मन करे, app बनाईए इसको आपका मन करे, कुछ भी बोलिए, जो मन करे आप बोलिए इसको, कोई दिक्कत नहीं है in fact आप चाहें, तो ये का ये सारा काम आप app.jsx के अंदर भी कर सकते हैं हाँ जी, बट मैं यहाँ पर कर लेता हूँ भी तो इसके अंदर क्या करेंगे हम देख रहे हैं ये div, हाँ जी, यहीं पर हम interesting काम करेंगे, पहले इसको fragment बना लेते हैं, ये लिजे fragment बन गया अब इस fragment को हम next line पे ले जाते हैं तो layout return करने के बजाए मैं इसके अंदर क्या करूँगा, सबसे पहले तो हम ले आते हैं, वो ही अपना header, तो यह हमारा header component आ गया, ये लिजे हमें पता है कि footer भी लगाना है तो ये लिजे हमारा footer component भी आ गया लेकिन इस तरह से नहीं हम self closing ले ले लेते हैं ठीक है जी, ये हमारा footer भी आ गया, अब क्या चाहता हूँ कि dynamically मैं चीजे pass कर दूँ हाँ जी, dynamically कर रहे हैं थोड़ा सा कि home भी कर दूँ, about us भी कर दूँ तो किस तरह से मैं कर सकता हूँ देखे इसके लिए क्योंकि बड़ा ही common scenario है इसी बात के लिए आपको react router dom से एक interesting चीज मिलती है जिसका नाम है outlet हाँ जी, ये outlet क्या करता है कि इस layout को as a base use कर लेगा और इसके अंदर जो भी चीज़े आएगी उपर का और नीचे का या जो भी आप देंगे वो same रखेगा जहाँ पे भी आपने outlet दे दिया वहाँ पे आप चीजों को change कर सकते हो जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया outlet तो अब क्या होगा header same रहेगा, footer same रहेगा लेकिन उसके अंदर चीज़े change होती रहेगी अगर इसी तरह से आप इसको bottom में दे देंगे तो obvious ही बात है, top की two चीज़े same रहेगी आप outlet जहाँ जहाँ यूज़ करना चाहे, उसको यूज़ कर सकते है अच्छा outlet यह जो हमने layout बनाया है इसको यूज़ करने का भी एक syntax है ऐसा नहीं कि बस जाके कहीं पर भी use कर लो इसको इस तरह से use नहीं होता actually मैं आपको index file में बताना पड़ेगा कि देखो मैं एक layout यूज़ कर रहा हूँ और उसके अंदर दे रहा हूँ कुछ क्योंकि routing हो कैसे रही है home के अंदर about us है home के अंदर contact us है तो nesting तो होई रही है slash के अंदर ऐसा तो इसी तरह से इसको कैसे देखते है वो भी हम यहाँ पर discuss करते है तो आते है main.jsx के अंदर तो मैंने path दे दिया slash अब slash क्या है top level element इसके अंदर nesting हो रही है तो यह क्या चीज render करेगा तो वो element इसको बताना पड़ता है अब element कौन सा वाला देंगे हम यहाँ पर element मुझे पता है कि मैं आप यहाँ पर layout दे सकता हूँ तो layout में layout.jsx से ले आया तो मैंने यह दे दिया आप चाहें तो app.js से ले आते हैं कई से भी लियाओ अंदर काम तो एक ही होने वाला है अब यह हो गया अब इसके अंदर क्या है एक और जो next prop आता है कि आप अगर इसके अंदर और भी children's add करना चाहते हो जो कि मैं करना चाहता हूँ home, about us, contact us तो इस तरह से आप children's add कर सकते हो यह लिजे children अब children क्योंकि और भी इसके अंदर values है तो हम obviously बात एक array add करेंगे अब array के अंदर further क्या होगा देखिए, actually मैं काम तो इतना ही था एक object जिसके अंदर दो values हो बट क्योंकि further इसके अंदर और values है इसलिए मेरे को एक और children बनाना पड़ा उसके अंदर एक array देना पड़ा और उस array के अंदर आप क्या करूँगा यह लिजे object, कॉमा करके एक और object, जितने भी nesting route आपको करनी है कहीजिए कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है महाँ पर तो यह पहले route के अंदर क्या कहलेंगे वही path और element, कुछ ही नहीं और तो यह लिजे path, पहला path कौन सा है? कुछ नहीं, क्योंकि slash पर भी तो कुछ ना कुछ display करूँगा तो क्या display करूँगा महाँ पर? और विसी बात है, home element display करूँगा तो कौन सा element यहाँ पर? यह हम देंगे, यहाँ पर home तो यह लिजे हमारे पास home element आ गया, यह लिजे अगर आपको और भी display कराना है तो और भी display करवा लिजे, जैसे हमने भी बनाया नहीं है, बट about भी हम देंगे eventually, या बना देते हैं, एक basic सा about उसको हम add कर लेंगे, components के अंदर हमारे पास इतने ही है, about भी बना देते हैं, चलिए एक और बनाया है, यह लिजे about, और इसके अंदर about.jsx यह लिजे about.jsx और वह अपना rfce, basic component styling उसकी कर देंगे, अभी about ही ठीक है इतना ही, अब यहाँ पर आते हैं, अब आपको slash के बाद कुछ नहीं, slash के बाद about तो यह आपके उपर depend करता है, कौन से element render करवाना चाहते हो यहाँ पर तो element का नाम दे दीजे यह हो गया हमारे पास about यह लिजे about आपने render कर दिया अच्छा यह हो गया, देखिए हमने पास defined नहीं है, footer में तो हो सकता है, हमने कुछ ना कुछ यहाँ पर mistake करी है अभी mistake आप judge भी कर सकते हो, क्योंकि आपको debugging भी आती है, तो footer के अंदर जाते हैं, देखिए, footer के अंदर मैं link use कर रहा हूँ, तो क्या मैंने import करा link नहीं करा, तो बड़ा ही basic सा router dom से लिया तो है, पर actually मैं render क्यों नहीं हो रहा है react router dom, और link शायद I think एक refresh की जरूँ थो एक बार close करके इसको, वापिस से run करते हैं okay okay, तो home के अंदर हमारे पास issue आ रहा है, link not defined, चली, वहाँ पे भी चल लेते हैं home के अंदर actually मैं home के अंदर हमने हाँ हमने copy paste करा है copy paste करा है वहाँ पे, इसमें भी link use है क्या हमारे पास, देखते हैं एक बार okay, वैसे देख तो नहीं रहा कहीं मुझे ओ, यहाँ पे है okay, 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 चली यह भी बड़ा basic सा debugging था, इतना कुछ खास था नहीं, link यह लिजे, link ले लिया, और बताईए okay, home के अंदर आ गया, तो देखिए आपका page बस एक refresh की जरुति और page रन हो गया अब देखिए, इतना थो हमें समझ में आ गया home है, लेकिन यहाँ पे about का page ही नहीं है ठीक है, अगर मैं about का page यहाँ पे slash about करके जाता तो about लिखावा तो आ गया सुन्दर नहीं लग रहा है, वो बात अलग है बट हमें routing समझ में आ गई आप चलिए, अब क्या करना है अब देखिए, problem क्या है, home तो है हमारे पास लेकिन about नहीं है, ठीक है तो इसको solution को fix कैसे करेंगे अब आपको पता है कि कैसे करना है इसको, हमें जाना है अपने header के अंदर header file open करनी है, वाकि सबको actually मैं close कर देता हूँ इसको भी close कर देता है, home के अंदर नहीं, header के अंदर जाना है, sorry और header के अंदर मुझे पता है, यह nav link है, यह li है ठीक है जी, तो कया मैं एक और l.i. ले सकता हूं यहां से, तो hanjie, copy करिये, और paste कर दीजे, ठीक है home के अंदर मैं about लिएता हूं, ठीक है तो क्या मिर पास about आया, haach about आया, अब home पे जाता हूं, home पे जा सकता हूं, about पे जा रहा हूं, लेकिन में अभी क्या हो रहा है, आप जहा का रहे हैं, आपने nav link का बता है नहीं कि आप जहा का रहे हैं, तो जिस तरह से link के अंदर हमारे पास, देखिए, to लगता है हमेशा, कि आप कहां पे जा रहे हैं, उसी तरह से आपको nav link को भी बताना पड़ेगा, और इसलिए मैंने कहा था, हम वापिस आएंगे इस पे, तो देखिए, ये कहां पे जा रहा है, to, अब देखिए, आपके उपर है कि आप किस तरह से इसको treat करना चाहते हैं, कि, और मैं तो बड़ा ही basically करता हूँ, कि यहां पे, actually मैं हम सीधा लिख देते हैं, string के अंदर, कि मैं जा रहा हूँ, slash पे, home तो वहीं तो जा रहा है, अब हमारा जो ये second है, ये कहां जा रहा है, about पे, तो इसके लिए भी to लगा दीजिए, to, और हम कर देते हैं, slash about, ठीक है, अब ये जो linking है, ये automatically, इस is active के अंदर, data inject कर देगी, तो हमें कुछ करना ही नहीं, reactor after dom कर रहा है, पीछे से behind the scene, तो अचली में उनके इतना काम है नहीं, आपको अगर about component को भी सुन्दर बनाना है, तो यहां से लेके यहां तक लीजिए, और simple सा जाई about के अंदर, और इसको replace कर दीजिए, तो ये तो basic CSS है, बस और क्या है, तो हम आते हैं यहां पे, तो हमारा about page भी अच्छे से दिखने लग तो देखा, मैंने कहा था ना, कि जो लोग इस पे focus करते हैं कि मैं तो react का clone मनाऊंगा, या मैं उसका clone मनाऊंगा, actually मैं इतनी कोई खास बात है नहीं, उसके अंदर, है की नहीं, comments में बताओ मुझे, चलिए, हाँ जी, चाय चलती रहेगी, मुझे पताया बुरा नहीं मानते इस बात का, ठीक है, अब हमारा original जो एप है, उसके अंदर तो contact page भी है, और notes के अंदर भी contact page है, तो आपको पता है क्या किया जाएगा, अब हमें यहां से इस point से हम सिर्फ revision कर रहे हैं, about close किया, footer close किया, और क्या क्या है, header भी है, home भी है, बहुत components बन गए, तो next हम बनाने और इसके अंदर एक file बना लेंगे, जिसका नाम रखेंगे, contact.jsx, अब आपका मन करें कि यार मुझे तो क्या है, कि actually मैं यह जो header के अंदर, या फिर at least जो home के अंदर आप यह बार-बार यहां से लेके आ रहे हो, home के अंदर तो नहीं, main.jsx के अंदर, यह जो इतना बड़ कर सकते हो, ठीक है, अब कैसे कैसे काम करेंगे, पहले आते हम contact us के अंदर, rfce, तो react के functional component आ गए जी, उसके बाद हमें क्या करना है, तो इस पूरे के पूरे कोई paste कर देते हैं, जो हमने अभी copy किया था, तो यह हमारा about, wrong copy paste हो गया, contact करना था actually मैं, तो यह लिजे, यहां से लेके, और हम पूरा का पूरा contact, copy और paste कर देते हैं, ठीक है जी, यह किया हमने, यह लिजे, पूरा का पूरा copy और paste कर दिया, पूरा contact page, ठीक है जी, अब contact page के display हो जाएगा, नहीं, क्योंकि क्या करना पड़ेगा उसके लिए, उसके लिए सबसे पहले header में जाना पड़ेग तो यह जाना चाहिए, contact पे, यह आपके उपर है, contact बोलिए, उसको, contact us बोलिए, कोई फरक नहीं पड़ता है उससे, आपके उपर है, मैं slash contact ही बोल लेता हूँ, और इसका text भी change कर लेता है, अच्छा, अब एक interesting mistake देखिए, अक्सर हम यहाँ पे आके, header के अंदर inject कर दिया, तो हम जाते हैं, wheat project के अंदर, contact आ गया है हमारे पास, home पे जा पा रहा हूँ, about पे जा पा रहा हूँ, contact पे जैसे ही जाओंगा, तो यह बोलेगा, कि नहीं, यह exist नहीं करता है, क्यों नहीं exist करता है, क्योंकि actually मैं अब जो पूरी routing है, वो control कहां से हो रही है, आपकी main.jsx के इस एक elements है, जो कि यह router provider, इसके अंदर एक key value हमारे पास पास है, key value property बोलीजे, router, तो यह हमें एक और add करना पड़ेगा, और nesting के अंदर add करना पड़ेगा, ठीक है, वरना slash के अंदर नहीं जाएगा कुछ भी, तो यह जो syntax है हो सकता है, आप में से कुछ लोगों को प्रेश तो obviously बात लगेगा, एक बार back जाते हैं, हम home के अंदर, okay, तो invalid jsx syntax कहाँ पर आया है हमारे पास में, okay, get in touch, actually मैं कुछ न कुछ हमारी file के अंदर, contact file के अंदर कुछ bug है, तो उसको हम resolve करते हैं, okay, काफी बड़ी file है, okay, तो submit यहाँ तक तो ठीक है, export default, get in touch, यहाँ पर कुछ न कुछ तो issue है, मैं एक बार मेरे notes में check करता हूँ कि कुछ नहीं, जादा कुछ CSS का basic issue होगा, हाँ जी, बड़ाई basic सा error था, I think आप में से कुछ लोगों ने तो already catch कर लिया होगा, हमने .js नाम से file बना दी, हमें बना इन चीए ती jsx, ठीक है, तो छोटे मोटे bugs तो अब आप भी solve करी सकते हो, right click rename और इसको jsx, तो उमीद है अब शायद हमार पास वो error नहीं आएगी, पर आभी सकती है, तो एक बार फिर से देखते हैं, ठीक है, about के अंदर, एक बार I think हमें वापिस से restart करना पड़ेगा project, तो वो भी देख लेते हैं, कि क्या-क्या issues है हमार पास, तो ये लीजे, issues तो अभी भी है, देखते हैं, क्या-क्या है, okay, slash component slash js, अच्छा, import का भी issue है, ठीक है, वो भी solve कर देते हैं, तो हम jsx से import कर रहे हैं, ठीक है, ये भी कर देते हैं, errors तो देखिए, पढ़नी ही पड़ेगी, errors ऐसे solve नहीं होती है, errors को तो पढ़ना पड़ता है, अच्छे से देख पड़ता है, ठीक है, अभी हमरे पास contact भी आ गया, highlight भी हो रहा है, about contact, तो ठीक है, बड़ी basic सी error है, इतना कुछ इसमें खास दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, अब हम बनाएंगे हमारा एक नया page और देखेंगे, अच्छा, नये page से बनाने से पहले, actually मैं मैं आपको थ ASX में, कि actually मैं ये जो router के अंदर जितना सब लिखा है, ये थोड़ा सा कई बार इस तरह से complex हो जाता है, क्योंकि array, object, ये भी एक तरीका है, लेकिन अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको कर देता हूँ, comment, क्योंकि मैं आपको एक दूसरा तरीका भी बताता हूँ, किस त सेम रहेगा, इतना काम तो आपको करना ही है, उसके बाद अंदर आपके पास दो option मिलते हैं, या तो आप array दे दीजे directly, क्या क्या आपको चाहिए, array route objects, देखे ये भी बोल रहा है, route objects इस तरह से दे दीजे, लेकिन इसके बाद एक और आपके पास नया new syntax है, वो क्या है, कि आप यहाँ पे एक enter करके और एक और method यूज़ कर सकते हैं, इसका नाम है create routes from elements, from children भी है, ध्यान रखेगा, हमें चाहिए from elements, तो इसके अंदर भी ये actually में एक method है, इस तरह से और इस method के अंदर आप एक style से अपने routes लिख सकते हैं, कैसे, पहला मैं लिखूंगा यहाँ पे route तो obviously बात ही, जो route लिखेंगे, react router से ही आएगा, जी वहीं से आएगा, कुछ extra special इसके अंदर है नहीं, और इसके अंदर मैंने क्या करा, इसको मैंने close करा और ये closing अपने अपा गया, अब इस route को, जिस तरह से हमने object के अंदर दो values पास करके बताया था, इसको भी बताना कुछ लोगों को उपर वाला syntax easy लगेगा, कुछ को यह वाला syntax easy लगेगा, मैं personally जादा तर prefer करता हूँ यहला syntax, थोड़ा सा easy होता है देखने में, अब देखें इसके अंदर फाइदा क्या है, नेस्टिंग हम यहाँ पे भी कर रहे थे, इसके अंदर था path और इसके अंदर children तो यहाँ पे मैं एक और route बनाऊंगा, तो यह बनाया एक और route और इसको self closing कर लेता हूँ, थोड़ा सा easy रहता है देखने में के अंदर, किसी भी route को आप self closing कर सकते है, तो इसके अंदर path क्या हो गया, अब path जो है, पहला path तो हो गया, empty, यहाँ पे कौन से element render करोगे, element हम render क करेंगे यह, अपना home, तो यह लिजे मैंने home render कर दिया है, अब इसके बाद क्या कर सकता हूँ, मैं इसको copy कर सकता हूँ, अब इसमें क्या थोड़ सा समझ में आ जाता है, कि slash है, slash का यह homepage हो गया, slash का, यहाँ पे मेरे को जो about हो गया, तो यहाँ पे render करा दो, about, और इसी तर करेंगे, page अच्छे से चल रहा है, about पे भी जा रहे हो, contact पे भी जा रहे हो, काम सारा वो का वही हो रहा है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, इसके अंदर, लेकिन चीजों को करने के multiple तरीके होते हैं, आपको जो भी बहतर लगे, हो सकता है, कुछ लोगों को यह सपोस करिये, मेरे को एक ID लेना है, कि slash ID लेना है, या फिर slash कुछ page slash ID लेना है, या फिर slash user slash ID लेना है मेरे को, जो भी ID है, last में number 1, 2, या हितेश, जो भी लिखा है वो चाहिए, तो यही वाला लेलते हैं, कि slash user, यह route कैसे बनाएंगे हम, तो देखिए, route बनाना बहुत ही आ असानी रहेगी, एक new folder बना लेते हैं, और एक user बना लेते हैं हम यहाँ पे, देखिए, original जो हमारा application में आपको demo दिया तो उसमें शायद मैंने my params लिया था, आप वो भी ले सकते हो, basic बात ही है, यह तो इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, अच्छा है, इसको rename कर लें पहले वरना consistency खराब हो जाएगी, यह लीजे, capital user, ठीक है, अब आते हैं new file और यहाँ पे लेते हैं user, इस बार .jsx नहीं भूलूँगा पका, ठीक है, यह अपना RFCE, यह basic हमारा user ही हो गया है, colon भी लगा देते हैं आगे, क्योंकि वो value हम display करेंगे, अब जाते है main.jsx में, जितना अभी जो काम है actually में, कि किस तरह से आप parameters लोगे URL से, वो सारा काम पहले यहाँ पे होता है, ठीक है, अब इसको duplicate कर लेते हैं, अब obviously बात है, कहाँ पे चाहते हो, मैं चाहता हूँ user के बाद, slash के अंदर जो भी आए, तो उसका syntax होता है, colon ID, यह colon के बाद आप जो भी value लिख करवा देता हूँ, अब हमारे पास इसका main menu के अंदर कोई path नहीं है, होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब मैं यहाँ पे आता हूँ, और इसको enter करता हूँ, तो देखे user तो आ गया, ठीक है, आपके user route पे, लेकिन यह user ही render कर रहा है, 1 पे और 100 पे भी, ऐसा ही होता है usually, ज आम की जगे ऐसे थोड़ नहीं होता है, कि footer पे आगया, कभी header पे आगया, basic तो same ही रहता है, तो अब इस value को actually मैं यहाँ पे लिया कैसे जाता है, असली मुद्दा तो उसी बात का है, कि किस तरह से आप उसके parameters ले पाओगे, अब देखे, क्योंकि parameter आपने यहाँ पे लिय जाता है, ठीक है, अब component के अंदर आपको access मिल गया, तो क्या मैं directly यहाँ पे आके इस तरह से लिख सकता हूँ, user ID, अच्छा, यह और important बात है, जो भी आपने उसको यहाँ का है, अगर user ID का है, तो वहाँ पे भी user ID कहना पड़ेगा, अगर ID का है, तो यहाँ पे भी ID, बट import, और यहाँ पे उसका नाम है, use params, यह आता है कहां से, react router DOM से, अब यह मिली गया है, तो आपको याद हो, तो हमने भी कुछ इस तरह के methods बनाए थे, तो कुछ उसी तरह का काम है, const, और हमने क्या करा, ID ले ले लेते हैं, यूजर ID ही उसका नाम है, इसलिए, और आपको कहा है हमारे पास, तो देखे, user ID 100, अब actually मैं इससे यह नहीं है, कि उसके अंदर value क्या आ रही है, value उसके अंदर हो सकता है, number आ रही हो, हो सकता है, उसके अंदर username आ रहा हो, बट जो भी URL में आएगा, वो आपको access मिल जाएगा, अब उसके basis पे आप उसको display कराना चाते हैं, य पास name करते हैं कि BG dash, gray, suggestion दो भाई, gray 600 use कर लेते हैं, text white use कर लेते हैं, text 3xl use कर लेते हैं, basic properties है, और कुछ भी नहीं है, padding ले लेते हैं, 4 का, ठीक है, इतना ही ले लेते हैं, तो थोड़ा सा अच्छा दिखने लग गया, बस इतना ही सी बात है, और कुछ भी नहीं है, ठीक ह तो चलिए, यह हो गया हमारा basic एक काम कि किस तरह से dynamic data लिया जाता है, तो आपका यहां पर crash course ही चल रहा है, reactor router dom का, ठीक है, इतना काम तो मेरे पास हो गया है, कि किस तरह से यह values होती है, ठीक है, अब मेरे को एक और component बनाना है, और वो component आपको लगेगा, कि हाँ, यह कुछ ज़्यादा difficult था नहीं, हम भी कर सकते हैं, ठीक है, इन सबको close करते हैं पहले, ठीक है, और अब हमें चाहिए कि एक और नया component, तो ठीक है, component बनाते हैं पहले तो, इस component का नाम है GitHub, ठीक है, तो यह लिजए GitHub, और GitHub के अंदर एक नई फाइल बना देते है, GitHub.js, ठीक है जी, व कुछ followers आ जाएं, और कुछ basic आ जाएं, ठीक है, तो इस div के अंदर ही पहले मैं classes add कर देता हूँ, जादा add नहीं करूँगा, बड़ी basic सी, इसका text हम कर देते हैं, center पे, suggestion दो भाई, हाँ जी, text center पे कर देते हैं, margin देते हैं, 4 का, आपका मन करें, 5 का दीजे, कोई दिकत नही जाते हैं, basic अपनी CSS की classes हैं, और कुछ भी नहीं है, अब यहाँ पर मेर को चाहिए, github followers, ठीक है जी, github followers आपको मिल जाएंगे, यहाँ पर बात यह है कि github के followers मिलेंगे कैसे, सबसे पहली बात तो navigation बार में एक link होना चाहिए, चलिए, वो भी कर देते हैं, एक revision हो सा github path होगा, element जो हम यहाँ पर use करेंगे, वो करेंगे github, ठीक है जी, अब लेकिन यह अपने nav bar में नहीं आया, यानि कि header में नहीं आया, तो header में भी इसको ले ले लेते हैं, तो एक ही हमारा li जो element है, इसको हम duplicate कर देते हैं, ठीक है, कहाँ पर जाएगा जी, जाएगा बस basic जो आपने router के अंदर दिया है, वो ही दीजेगा, github, और यहाँ पर यह चला जाएगा github पर, ठीक है जी, देखते हैं, हाँ जी github पर आ गए, अब github पर आते हैं, तो github बोलता है github followers, लेकिन github के followers, मेरे followers आप लेके कैसे आओगे, लेकिन अकसर ऐसा काम किस use effect use कर सकते हो, और उससे जब भी ए component load होगा, तो हम ले आएंगे, ठीक है जी, तो यह use effect आगे हमर पस, इसका snippet ले लेते हैं, यह लिजे, यह सब हम बाद में चर्चा करेंगे, अब भी हम इसको empty कर लेते हैं, और इसको भी empty कर लेते हैं, तो कोई हमारा dependency array है नहीं, use effect पहल करना है, basic हमें पता ही है यह तो, github की API इस पर call करना है, तो api.github.com, अब इतने tutorial बना लिया है कि याद हो गया है, और कुछ भी नहीं है, user slash username मेरा, तो यह मेरा username है, अब मैंने github से data call कर लिया है, अब यह call कर लिया है कि await वगरा वो सब की मैं चर्चा नहीं कर रहा हू ठीक है, response string format में है, तो आपका जो response है, यह लिजे, JSON में convert कर दिया हमने, यह लिजे, JSON में convert हो गया, फिर से क्या चाहिए, एक dot then चाहिए, ठीक है जी, इस dot then के अंदर क्या मिलेगा, इस dot then के अंदर हमें data मिलेगा, ठीक है, data बोल देते हैं उसको, अब इस data को कैसे लेना है ह state के अंदर हम इसको बोल देते हैं data, और यह है अपना set data, ठीक है, यह तो बड़ा ही basic है, use state, यह लिजे, use state के अंदर default में mt array डाल देते हैं, चलिए ठीक है, क्योंकि जो भी values आ रही हम इस तरह से ले देते हैं, console lock कर दिया, तो आप क्या करो, set data call कर लो, और उसके अंदर स मैंने कई बार करी है, इसलिए मुझे पता है कि मैं directly यहाँ पे variable inject करके, data के आगे dot लगा के values ले सकता हूँ, मुझे पता है कि एक followers नाम से वहाँ पे key है, जिसका मैं data ले सकता हूँ, तो मैं back जाता हूँ, तो मुझे मेरे followers मिल रहे हैं, जो कि कम है, क्योंकि आप कम follow करते ह है, GitHub पे, पर यह data मेरे पास आ गया, चलिए, और थोड़ा सा fun कर लेते हैं इसके साथ, कि यह जो div है, followers तो आपको यहाँ पे मिल गए, जादा तो नहीं मिले, बट एक IMG भी ले लेते हैं, चलिए, image का भी optimization वगरा काफी हम बात कर सकते हैं, अभी नहीं करेंगे, आगे के ल property लगा देते हैं, width हमें चाहिए, सिर्फ 300 की, ठीक है, तो यह हमारे पास value आ गई, इसका भी center कर दें, class name है क्या यहाँ पे भी, I think text center से हो जाएगा काम, नहीं text center से नहीं होगा, actually मैं यहाँ पे मुझे एक लगाना पड़ेगा थोड़ा सा काम, अपने flex box बगरा का, अभी नहीं चाहता कि मैं वो सब हो, ठीक है, बाद में कर लेंगे, ठीक है, तो github के followers आ गए, photo आ गई, about us पे जा रहा हूं, github पे जा रहा हूं, तो हमने देखा कि ठीक है, contact पे गए, फिर gate पे गए, आपकी values आ रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छा यह सारा का सारा हमने किया क्यों है, यह तो सारा आप directly भी कर सकते थे, हाँ जी कर सकते थे, लेकिन अब देखे कुछ आपको interesting बात बताते हैं, interesting बात यह है कि यह जो optimization है ना, जो आपको react router दे रहा है, यह actually मैं आपको next.js भी देता है, start next.js नहीं किया था obviously, but react router भी देता है, अब react router के क्या है कि actually मैं आपके पास कुछ बड़ा ही interesting सा concept आया है, नया, documentation भी बताऊंगा इसका मैं, कहां पे है, कैसे है, पहले चलते हैं हमारे main.jsx के अंदर, अब हमने अभी तक देखा है कि आपने path है और element है, इतना ही काम है, लेकिन actually मैं सिर्फ इतना नहीं है, आपके पास और भी चीजे हो सकते हैं, हम इसको क्या करते हैं, नए line पे ले लेते हैं, ताकि समझने में थोड़ा सा असान रहेगा, यह लीजे, path और element तो आपने दे दिये, लेकिन आपके पास एक और आजकल access मिलता है, कि आपके पास एक और property अविलेबल है, जिसका नाम है loader, अब loader क्य चीज है, इसके लिए documentation देखना पड़ेगा, देखे, documentation में आते हैं, तो आप जैसे ही बोलेंगे यहां पे, migrate, example, feature overview, हाँ जी, feature overview में मिल जाएगा, यह सारा तो हमने देख लिया है, in fact हमने इस अच्छे और भी syntax, सारा सब कुछ देख लिया है, किस तरह से values आती है, क्या होत है, तो आप यहां पे जाके देखेंगे, तो कुछ जगे आपको मिलेगा, active link वगरा यह सब भी, actually हमने सारा पढ़ लिया है, अब जो एक चीज बाकी है, वो है यह वाला concept, यह थोड़ा सा आपको documentation में से tricky लग सकता है, बट मैं आपको बताऊंगा, देखे, loader जो है यह पेज पे जाएंगे, तो अब जैसे ही आप यहां पे विजट करेंगे, जैसे मैं भी contact us page पे हूँ, यहां पे mouse लेके आया, उसके बाद ही तो क्लिक करूँगा, हवा में थोड़ी कर दूगा click, तो जैसे आप यहां पे mouse लाते हैं, यहां पे fetching शुरू हो जाती है, और एक और फिर मैं यहां पे देख सकता आपनी values, तो एक step थोड़ा सा optimization हो जाएगा, उसको भी देख लेते हैं, अच्छा, loader के अंदर क्या हो सकता है, देखे, loader के अंदर आप चाहें, तो यहीं पे पूरा का पूरा अपना API call लेख सकता है, हाँ जी, कोई भी problem नहीं है, यहां पे आपको इस तरह से callback fire करना अलाओ है, आप पूरा अपना fetch request वगरा जो करना है, यहां पे in fact आप fetch वगरा सब करिये, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन यह तरीका, actually मैं आपको है documentation में कई जगे दिखेगा, कि किस तरह से इन्होंने API calls वगरा की है, client side routing के अंदर आते हैं और यह रहा देखें, यह रहा एक example यहां पर, जहां पर हमें क्या दिख रहा है, कि देखें वो ही loader लिया, यह अपना callback किया, callback के अंदर आपने request के अंदर data load कर लिया, सारा का सारा, और देखें यहां पर fetch आपने सीधा का सीधा ही दे दिया है, हाँ दे सकते हैं, लेकिन जो recommendation है वो अभी तक की वो यह है, कि आप क्या करो, यह जो method है, यहां पर जो आपने जितना भी यह काम किया है, वो actually मैं आप एक इसी file के अंदर ही कर लो, ताकि उसी route के अंदर उसके methods रह जाए, अब कई लोग कहेंगे नहीं, यह बिल्कुल सही नहीं है, हाँ मैं भी मानत बनाते हैं, और उसको बोलते हैं, github info info loader, आपका जो मर्जी नाम रखी, नाम से यहां पर कोई फरक नहीं है, यह हमारा basic async call है, ठीक है जी, और यह async call हो गया है, अब इस async call के अंदर क्या करना है, एक fetch करना है, तो यह लिजे fetch, क्या fetch करना है, वो यह same ही तो fetch करना है, इसको हम copy paste कर लें, जादा अच्छा रहेगा, यह लिजे copy, और यह कर दिया, पेस्ट, अब इसको क्या करते हैं, क्योंकि async call है, तो इसको await करा लेते हैं, basic javascript 101, const और इसको बोलेते हैं, response, यह लिजे, अब सबसे interesting बात पता है क्या है, यह जो response है ना, इसको आप directly return कर सकते response.json, of course, json मैं convert करके return करूंगा, string तो नहीं return करूंगा मैं, but यह actually मैं अभी की date में promise है यहाँ पर, क्योंकि आप अगर देखेंगे, तो यह actually मैं promise ही तो आता है, यह response है, यह यहाँ पर handle इसलिए तो हो रहा है, क्योंकि वो promise है, तभी तो dot then लगा पा रहे हैं, तो यह actually मैं promise है, बट इसको भी मैं return कर पा रहा हूँ, अब interesting बात यह है, कि मैं इसको पूरे को actually मैं comment कर सकता हूँ यहाँ तो यह use effect data, यह कुछ भी मेरे अभी काम का नहीं है, इसको मैं पूरा comment कर देता हूँ, अब comment जैसे ही कर दिया, तो problem क्या हो गई, कि यहाँ पर आपको data.followers और यह सब data नहीं मिलेगा, हाँ जी, अब यह सारा का सारा values तो आपको मिला ही नहीं है यहाँ पर, और आपके पास loader के अंदर अभी तो कुछ ही नहीं actually मैं, तो आप जैसे इसको save करेंगे, तो हम देखेंगे कि यहाँ पर values crash हो रही है, ठीक है, crash क्यो हो रही है, हमें पता है, file का नाम देख रहा है, .jsx, github.jsx है, अच्छा, यहाँ पर एक interesting concept यह भी हो सकता है, कि आपको values मिले तो उसको आप unlock करो, मतलब explore करो, अगर नहीं मिले तो आप वहाँ पर भी null वगर हम यह सब डाल सकते थे, कि अगर value है, तो उसको use करो, नहीं करो, तो मत करो, question mark यहाँ प info loaders भी आपने ले लिया है, अब index.js के अंदर, जो अभी हमने concept देखा, कि loader का concept use कैसे किया जाए, बढ़ाई basic है, यह रहा loader, और आपका जो github info loader है, वो method आप ले आए, यहाँ पर हम ले आए, अब इसलिए उसको एक ही file में रखा जाता है, कि component और उसमें अगर कोई ऐ API call है, तो उसको एक साथ ही load कर लो, थोड़ा सा easy रहता है, अब सब के अपने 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 standards है, अब मैंने इसको किया save, अच्छा, अब problem क्या है, अकसर लोग सोचते हैं, यहाँ पर save कर लिया, तो हो गया काम, लेकिन वो यह भूल जाते है, कि react कुछ magic थोड़ना कर देग magic से मेरा मतलब है, यहाँ पर value अपने आप थोड़ी ना जाएगी, कुछ आपने लिया ही नहीं है, कुछ किया ही नहीं है, तो ऐसा थोड़ना है कि value अपने आप या जाएगी, तो उसके लिए hook होगा कोई ना कोई, अगर आपने होग होगा, तो comment section में पहले बताओ, अगर hook है, आपका दिमाग में, मतलब आप काफी react सीख चुके हो, तो यहाँ पर जो hook है, वो है हमारे पास, use loader data, हाँ जी यह वाला, अब यही आपको याद रखने ही जरूत नहीं है, एक दो बार use करोगे, आपको याद रह जाएगा, लेकिन आप यहाँ काम कर सकते हो, अब इसक अब का नाम सिफ data ही रख दूँ, तो actually में मेरी state का नाम भी तो data ही था, तो automatically मेरे को यहाँ पर data.followers मिल जाएगा, अगर कुछ और नाम रखते हैं, तो कुछ और.followers.image इस तरह से रखते हैं, तो अब हम यहाँ पर आते हैं, तो values मुझे मिल गई है, अब देखिए मैं contact पे हूँ, GitHub पे जाता हूँ जैसे ही, तो मेरे पास जो एक छोटा से एक lag आ रहा था, जो शायद आपको feel भी हो रहा होगा, अब नहीं आ रहा है, क्योंकि optimized तरीके से हमने data को load कर दिया है, अच्छा यह जो हमारा react router है यह बहुत interesting होता जा रहा है, क्योंकि इसके अंदर सिर यह loader वाला concept नहीं, आपके पास और भी कही concept है, किस तरह से है, in fact आप dynamic segments भी हमने देख लिए, active links किस तरह से है, यह भी देख लिए हमने, लेकिन क्या है, data loading वाला भी हमने देख लिए है, किस तरह से data fetch कर सकते हैं, load कर सकते हैं, but मैं आपको यह कहूँगा कि और थोड़ा स किस तरह से करना है, तो आप यहाँ पर आके documentation में पढ़िएगा, वैसे अगर नहीं मिले तो मुझे comment section में बताइएगा, चीजों को मैं और असान कर दूँगा, काफी easy हो जाएगा अपना काम, तो यह था actually में, पूरा हमारा detail, एक बार मैं आपको summary दे देता हूँ उसकी, क् वहाँ पर आपको दिक्कत नहीं है, home, about us, contact us, बोले sir, 1000 बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, सबसे पहला जो interesting काम किया था हमने, वो किया था layout के अंदर, कि layout को हमने क्या बोला, कि देखिए हम आपको एक outlet देंगे, outlet मतलब जो component call कर रहा हूँ वो fix है, लेकिन इसको use करते वे, ज nesting के जो top level था, उसमें layout दिया है, अब layout दिया है top level में, तब ही तो उसके अंदर ये सारे जो है, ये outlet आ पा रहे हैं, तो ये, यही concept है main, इसको ध्यान रखेगा, कि main जो है, वहाँ पर हम layout रखते हैं, कुछ लोग इसको root बोलते हैं, root बोल लीजे, नाम में क्या रखा है, क आपको सिर्फ एक provider चाहिए, router provider, ये router provider क्या है, आपका एक wrapper है, उसके अंदर आपने सब कुछ लपेट दिया है, हाँ जी, इसी तरह से, और इसको एक ही चीज़ चाहिए, कि मुझे तो router बना के दे दो, और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए आपसे, बड़ा जोगी किसम का आ अब आप चाहिए, तो आपको एरे के अंदर direct आप पास कर दीजिए, अगर कुछ लोगों को थोड़ा confusing लगता है, या थोड़ा कम उसके अंदर information है, तो वो भी ठीक बात है, तो आप यूज कर लीजिए, method create routes from element, और इसके अंदर आपको जो भी routes बनाने, आप routes बना दीजि बस यहाँ पर यह लीजिए, मैंने इसको route बना लेता हूं इसको मैं, sorry slash लगाना पड़ेगा, slash यह लीजिए, अभी अपने आप में self closing हो गया है, अब इसके अंदर आके nesting कर लीजिए, इसके अंदर वापिस आईए और यहाँ पर route बना लीजिए, अगर मैं लिख पाया त slash इसके बाद suppose करिए मैं कर देता हूं हितेश, तो अभी path क्या हो गया, slash about slash हितेश, ठीक है, कुछ इस तरह से हमारे पास path हो गया, slash तो ही सब के अंदर, फिर आपने about को और nesting कर दिया तो इसके अंदर अपने आप एक slash automatically आ जाएगा और यहाँ पर हितेश, तो यह आपने about क इसको भी nesting कर दिया, कि इस तरह से देख लीजेगा करके कि किस तरह से about के अंदर slash और यह तेश आ गया, थोड़ सा करके देखेगा, तब आपको चीज आएगी, मैं इसको अभी control Z, control Z, command Z कर देता हूं, ताकि हमारे पास जैसा syntax था, वैसा वापस से syntax आ जाए, यह लीजे, हाँ जी, self closing हो गया, तो ठीक है, तो यह हमने देख लिया, अब हमने यह भी देखा कि actually मैं dynamic values कैसे हम ले पाए, URL से, तो उसके लिए user ID हमने लिया, हमने कहा था कि अगर इसको ID ले रहे हो, तो ID note down कर लेना, user ID ले रहे हो, तो user ID ले लेना, लेकिन जहाँ पे भी element load होड़ा ह जैसे user के अंदर, तो वहाँ पे उसको extract भी उसी तरह से करना, यहाँ पे अगर ID लिया है, तो ID बोलना उसको, user ID बोला है, तो user ID, अपने आप magically कुछ नहीं होगा, एक hook यूज करना पड़ेगा, use param, देखा न, अपने आप कुछ नहीं होता है magic, सब functions है, function कोई hook बोलता है, अच्छी लाइन है, comments में लिखियेगा, ठीक है, तो हमार पास next आया, कि हम कैसे चीजों को optimize कर सकते हैं, जहाँ API calls हो, तो API call हमें बहुत आसानी से आती है, क्योंकि हम JavaScript में पढ़किया है, API call में तो दिखकत ही नहीं है, तो यह हमने लिया एक loader, और इसका यह method बना दिया, और यहाँ पर यह element load कर दिया, इस element के अंदर हमने देखा कि basic use effect से हम कैसे करते हैं, और हमने router के थुरू यह भी देख लिया, यह GitHub की loader information को भी किस तरह से करते हैं, तो actually में अगर देखा जाए, तो इतना complex है नहीं router, लेकिन लगता है time, यह जो आपका react router का crash course है, यह अपने आप में एक course है, मैंने कई courses देखें, in fact free code cam पे भी देखें, जहाँ पर सिर्फ router के अपने courses हैं, और वो कुछ इतना ही है, तो एक गंटे में हमने जो सीखा है, वो actually में react router का crash course है, react अपने आप में playlist है, हम react router को उसी में inject कर रहे हैं, लेकिन अपने आप में एक अलग से भी तो crash course है ही है, तो इस crash course को please please सब जगे फैला दो कि react router अगर सीखना है, तो यहाँ से best कहीं पे भी नहीं है, सबसे easy, सबसे असान, समझ में आने वाला practical project example के साथ में, अब हमें क्या करना है, एक छोटा सा काम और कर देते हैं हम यहाँ पे, कि हम चीजों को push भी कर देते हैं, हाँ, last वाला push मैंने सोचा था हो गया है, बट मैंने सिर्फ notes push कर देते हैं actually मैं, बट अभी मैं सब push भी कर देता हूँ, तो stage कर देते हैं changes को, और यहाँ पे बोलते है, react router crash course, ठीक है, crash course ही almost, commit कर देते हैं, और इसको push कर देते हैं, ताकि आपको सारा source code मिल जाए, बड़ा अच्छे से neatly हमने पूरी repository को organize करके रख रखा है, ताकि जितने भी project करें, जो कुछ भी करें हम अच्छे से कर पाएं, अब आते हम यहाँ पे, और एक बार refresh करके देख लेते हैं, चाय और react पे, और हमारा 7th project आ गया, react router और आपके पास, जितना भी react router के notes हैं, वो भी आ गय देगा, देना तो पड़ेगा, वरना फिर fees देनी पड़ेगी, और यह जो course है, 20-25,000 में easily जाएगा, easily बिकता है यह course, तो ऐसा ना करिये, आराम से share करिये, यह fees है इस course की, हम भी भेनत कर रहे हैं, थोड़ी से आप भी करिये, ठीक है, चलिए, मिलता है अगले वीडियो के कर देदो से एंदर.